टमाटो केचप बनाने के लिए मैंने डेढ़ किलो टमाटर लिए हैं। टमाटो केचप बनाने के लिए हमें पके हुए टमाटर चाहिए। टमाटो केचप बनाने के लिए कोई भी टमाटर ख़राब नहीं होना चाहिए। केचप बनाने के लिए हमने टमाटर को धोकर साफ़ कर लिया है। अब हमें टमाटर को काटना है। टमाटर को हम रफली काटेंगे क्योंकि टमाटर को हमें बॉईल करना है, इसीलिए टमाटर को बहुत ज़्यादा फाइन करने की ज़रूरत नहीं होती है। सर्दियों के सीज़न में मार्केट में टमाटर बहुत अवेलेबल होता है, इसीलिए इस सीज़न में टमाटो केचप बना के इसको प्रिजर्व किया जा सकता है। घर में बनाया हुआ टमाटो केचप मार्केट के कंपैरिजन में सस्ता और हेल्दी होता है। सभी टमाटर को हमने काट लिया है। अब हम ले लेते हैं एक प्रेशर कुकर और काटे गए टमाटर को हम प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम ऐड करेंगे आधा कप पानी और प्रेशर कुकर को बंद करके टमाटर को उबालेंगे। टमाटर को उबालने के लिए हम मीडियम फ्लेम पर दो सीटी लगाएँगे। एक सीटी आ चुकी है। अभी हमें टमाटर को उबालने के लिए एक सीटी और लगानी है। इसके बाद गैस की फ्लेम को ऑफ करके प्रेशर कुकर के प्रेशर को अपने आप रिलीज़ होने देना है। उबाले हुए टमाटर ठंडे हो चुके हैं। अब हमें टमाटर को ग्राइंड करना है। टमाटर को ग्राइंड करने के लिए हमने ले लिया है एक ग्राइंडिंग जार और उबाले हुए टमाटर को इस जार में ट्रांसफ़र करके हम फाइन प्यूरी बनाकर तैयार करेंगे। तैयार की गई प्यूरी से टमाटर के बीज और इसके छिलके को अलग करने के लिए इस प्यूरी को हमें स्ट्रेन करना है। स्पैचुला की हेल्प से चलाते हुए प्यूरी को स्ट्रेन करें। टमाटर की प्यूरी स्ट्रेन हो चुकी है और टमाटर के छिलके और बीज अलग हो चुके हैं, इनको हम हटा देते हैं।
टमाटो केचप बनाने के लिए अब हमने लिया है एक पैन और तैयार प्यूरी को हम इस पैन में ऐड करेंगे।
इस समय गैस के फ्लेम को हमें मीडियम टू हाई रखना है। अब हमें टमाटो प्यूरी को बराबर इसी तरह से चलाते हुए थोड़ा सा थिक बनाना है। प्यूरी को पकाते हुए करीब 10 मिनट हो चुके हैं। अब प्यूरी में थोड़ी सी थिकनेस आ चुकी है। अब हम गैस के फ्लेम मीडियम करेंगे और अब हम ऐड करेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच white vinegar. White vinegar add करने से टमाटो केचप को लंबे टाइम के लिए प्रिजर्व किया जा सकता है। अब हम ऐड करेंगे एक चौथाई कप शुगर। शुगर की क्वांटिटी को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच हम नमक ऐड करेंगे। नमक की क्वांटिटी को भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच हम ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर। मिर्च पाउडर की क्वांटिटी भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। सभी इंग्रेडिएंट्स को प्रॉपरली मिक्स करने के बाद अभी हमें टमाटो केचप को थोड़ा सा और थिक करना है, लेकिन अब हमें गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है। इस स्टेज पर आकर भी हमें टमाटो केचप को बराबर इसी तरह से लगातार चलाते रहना है, क्योंकि टमाटो केचप जैसे जैसे थिक होता जाता है ये पैन की सतह में चिपकने लगता है। इसीलिए केचप बनाते समय बराबर इसी तरह से लगातार चलाते रहना ज़रूरी होता है। टमाटो केचप अब काफ़ी थिक हो चुका है। टमाटो केचप बनकर तैयार हुआ है या नहीं, इसके लिए हम एक टेस्ट करेंगे। थोड़ा सा टमाटो केचप लेंगे और उसे एक प्लेट पर डालकर चेक करेंगे। प्लेट को इस तरह से तिरछा करेंगे प्लेट को मैंने पूरी तरह से तिरछा कर दिया है, लेकिन फिर भी टमाटो केचप बह नहीं रहा। इसका मतलब टमाटो केचप रेडी हो चुका है। अब हमें गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। टमाटो केचप अब पूरी तरह से ठंडा हो चुका है और देखिए इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी ज़्यादा थिक है। इसी तरह का टमाटो केचप होना चाहिए। टमाटो केचप को प्रिजर्व करने के लिए हमने विनेगर का यूज़ किया है, इसीलिए आप इस टमाटो केचप को चार महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर इसका यूज़ कर सकते हैं। टमाटो केचप की इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। यदि आपको मेरा वीडियो यूज़फुल लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Good bye.